क्योंकि नीट का एग्जाम अकेला एक बच्चा एग्जाम नहीं देता, उसके साथ साथ उसके पेरेंट्स, उसके रिश्तेदार, सब कोई उस एग्जाम को देते हैं। आज सुबह मेरे पास एक ऐसा मैसेज आया जिसको देखकर है ना, मतलब ये नहीं बोलूंगा कि भाई मैं मक्खन लगा रहा हूं और इस तरीके से कि मेरी आंखें भर आई, मैं रोने लग गया और ये हुआ और वो हुआ फलाना ढिमका, नहीं, ऐसा लगा कि यार ये चीज सही नहीं है। ड्रॉप लूं या ना लूं, ये सबसे बड़ा सवाल इस टाइम उन सभी बच्चों के लिए होएगा जिनके नीट में एग्जाम 2023 के एग्जाम में अच्छे मार्क्स नहीं आए हैं। क्या करें सर, अब लें ड्रॉप लें या ना लें? आज सुबह मेरे पास एक ऐसा मैसेज आया जिसको देखकर है ना, मतलब ये नहीं बोलूंगा कि भाई मैं मक्खन लगा रहा हूं और इस तरीके से कि मेरी आंखें भर आई, मैं रोने लग गया और ये हुआ और वो हुआ फलाना ढिमका, नहीं, मेरे को थोड़ा सा ऐसा लगा कि यार ये चीज सही नहीं है। ऐसा नहीं है कि मेरे को बहुत रोना सा आ गया और वो आ गया, मैं कोई इमोशनल ब्लैकमेल नहीं करने वाला हूं आपके सामने मोबाइल लेकर आ गया और 10-10 मिनट की वीडियो बना दी, ओहो बेटा अब अगले साल ये और वो फलाना ढिमका, नहीं। देख सीधी सी बात है, हकीकत है, जो सच्चाई है, सच्चाई के तौर दम पर अपन काम करते हैं, ठीक है। सीधी सी बात है, ड्रॉप लूं या ना लूं ये डिसाइड कौन करेगा? आप तो करोगे ही करोगे, आपके पेरेंट्स डिसाइड करेंगे। क्योंकि नीट का एग्जाम अकेला एक बच्चा एग्जाम नहीं देता, उसके साथ साथ उसके पेरेंट्स, उसके रिश्तेदार, सब कोई उस एग्जाम को देते हैं। आपने साल भर मेहनत नहीं करी है, आपकी मेहनत के साथ साथ आपके पेरेंट्स की भी मेहनत है, आपकी पूरी फैमिली की मेहनत लगती है उस नीट को एग्जाम देने के लिए। सो आप अकेले तो डिसाइड करेंगे नहीं कि मैं ड्रॉप लूं या ना लूं, आपके पेरेंट्स को भी आपके इस निर्णय में साथ देना पड़ेगा। देखिए अगर आप काबिल हैं तो मैं सीधा बोलूंगा हां, आपके अंदर है मेहनती, आपके अंदर है जज्बा कि आप वापस से एक साल और लेकर अपने मोहलत लेकर अपने पेरेंट्स से बोले कि मैं एक साल और मेहनत करना चाहता हूं, प्लीज मुझे एक चांस दीजिए। पढ़ाई के लिए कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो आपको चांस ना दे, लेकिन फिर भी यह मैसेज देखकर ना वास्तव में आंखें भर जानी चाहिए थी, लेकिन मैं कसम से बहुत ही कठोर हूं, है ना, सख्त लौंडा हूं बेटा मैं, एकदम से मेरी आंखें भरती नहीं है। ये मैसेज जब मैंने देखा ना, मैं आपको दिखाता हूं, एक गुड़िया ने एक मैसेज किया था, देखकर भाई साहब मैं तो बड़ा हक्का बक्का सा हो गया था। उसने बोला सर ये वीडियो प्लीज जरूर बनाइएगा, प्लीज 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 जरूर बनाइएगा। मैं दिखाता हूं, नंबर मैंने यहां पर छुपा रखा है, ठीक है, और ये नॉर्मल सी बात है, क्यों छुपाया आप जानते हैं। उसने कुछ मुझसे पूछा था, कोई कुछ चीज पूछी थी और मैंने उसको बता दिया था। उसने बोला ओके thank you sir. उसके बाद में क्या लिख रही है ध्यान से सुनना, सर प्लीज आपसे वेरी वेरी रिक्वेस्ट है कि नीट वाले चैनल पर एक वीडियो लाइए पेरेंट्स को दिखाने के लिए, जिससे स्टूडेंट्स को पेरेंट्स पढ़ाने के लिए टाइम दे। गांव के पेरेंट्स एग्जाम से पहले 15 डेज के लिए टाइम देते हैं, मेरे पेरेंट्स एग्जाम होते ही खेत में काम करने को कह रहे हैं।
समझ रहे हैं आप क्या बोलूं इसमें? सिर्फ 15 दिन के लिए टाइम दिया था, पढ़ ले, 15 दिन में निकाल सकते हैं, नीट एग्जाम निकाल ले। आगे देखिए सर, पेरेंट्स जब तक 1.5 से 2 लाख रुपए ऑफलाइन कोचिंग को नहीं देते तब तक उन्हें नहीं समझ आता कि पढ़ाई क्या होती है। सो सर आपसे रिक्वेस्ट है कि एक ऐसी मोटिवेशनल वीडियो लाइए कि पेरेंट्स दिखाने, पेरेंट्स देखने के बाद पढ़ने के लिए टाइम दे। टाइम मांग रही है वो, टाइम पेरेंट्स से कह रही है कि हमें टाइम दो पढ़ने के लिए, मजदूरी मत कराओ हमसे। और ऐसे आप, आप हो सकता है आप वो ना हो, लेकिन हो सकता है आप में से कुछ ऐसे हो जिनको अभी ये, ये नहीं दिया जा रहा, पढ़ने के लिए टाइम नहीं दिया जा रहा है यार। वो पढ़ने के लिए मांग रही है, उसको कहा जा रहा है जाओ खेत में काम करो, कैसे नीट क्रैक करेगी? और फिर पेरेंट्स एक्सपेक्ट कर रहे हैं क्या नीट तेरे को क्रैक करना है। आगे पढ़िए, वीडियो जरूर बनाना प्लीज सर। एक और आगे देख सर, इंग्लिश मीडियम में सिलेक्शन ज्यादा होते हैं क्योंकि उनके पेरेंट्स ज्यादा पैसे पे करते हैं, सो घर का काम नहीं देते हैं। समझ रहे हैं आप? इंग्लिश मीडियम के जो स्टूडेंट्स हैं उनके मम्मी पापा के पास पैसे होते हैं, हिंदी मीडियम के स्टूडेंट से ज्यादा होते हैं, वो घर के काम नहीं देते हैं, हमको घर के काम करने पड़ रहे हैं, जो कि हिंदी मीडियम के पेरेंट्स ऐसा नहीं करते हैं। हालाँकि यहां पर देखिए, मैं ऐसा कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं करूँगा इंग्लिश मीडियम हिंदी मीडियम, लेकिन ये कटु सत्य है, है, है। और अगर आपको, अगर आप जमीनी तौर पर जुड़े नहीं है ना और आपको ये चीज मजाक लग रही है, तो कसम से आपसे जैसा कोई मूर्ख बच्चा नहीं होएगा जो इस टाइम पर ऐसे अगर कोई कमेंट कर रहा है कि सर मजाक कर रही है, वो मजाक नहीं कर रही है, मैंने फोन पे बात करी है, नहीं है ये कोई मजाक। Please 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 sir video बनाइएगा, वीडियो जरूर लाइएगा। क्या मतलब है उसको बार बार वो मेरे को मैसेज कर रही है कि सर ये वीडियो जरूर लाइएगा, प्लीज ऐसा वीडियो जरूर लाइएगा, प्लीज हमारे पेरेंट्स को कहिए कि हमें पढ़ने दे, हमें एक साल और दीजिए पढ़ाई के लिए। पूरे दिन में, पूरे, पूरे साल भर मेहनत कराने के बाद में लास्ट में जागे कि हाँ भाई 1.5 से 2 महीने जो है पढ़ ले, अब पढ़ ले, नहीं तो स्टार्टिंग में सिर्फ काम कराओ, खेतों में काम कराओ। ऐसे नहीं चलेगा भाई साहब, ऐसे नहीं चलेगा। आपको आपके बच्चे को अगर देखना है किसी मेडिकल कॉलेज में तो ऐसे तो काम नहीं चलेगा, ऐसे वो नहीं क्रैक कर पाएगा, बिल्कुल नहीं कर पाएगा, वो क्लियर नहीं कर पाएगा, वो डीमोटिवेट हो जाएगा बिना फालतू में। फिर उसको कुछ ऐसा कोर्स पकड़ लेना पड़ेगा जिसकी कोई वैल्यू नहीं होएगी भविष्य में। लड़की होएगी शादी करा देंगे, लड़का होएगा चलो तो 10-15 हजार की नौकरी कर ली, ग्रेजुएशन कर ली, उसके बाद में 10-15 हजार की नौकरी, जो ग्रेजुएशन करी उसका कोई रोल नहीं है लाइफ में। हकीकत है और दिल से निकली हुई बात है, जो है सो है, यही है असलियत।
नहीं करने दीजिए। आपका बच्चा अगर है, काबिल है, आपको लगता है, अरे पेरेंट्स से बढ़कर कौन जानता है कि उसके बच्चे में काबिलियत है या नहीं है। मेरे को पता है मेरा बेटा कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा, मैंने उसको बचपन से पाला है, मुझे नहीं पता। पता है ना? जब पता है कि हाँ भैया मेरा बच्चा कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा, आपको लग रहा है कि उसके 300 मार्क्स आए हैं पहले चांस में, 400 मार्क्स आए हैं पहले चांस में, क्या इसको एक साल और दीजिए तो वो नहीं करेगा? अरे फोड़ कर दिखाएगा यार, ताबड़तोड़ मचाएगा वो अच्छे से। तो दीजिए उसको एक चांस दीजिए। और कैसे देंगे? मेरे पास एक हल है, सीधी सी बात है, बच्चे को लाइव बैच चाहिए होता है जहां पर उसकी समस्याएं सुनी जा सके। कई बार कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो एक बच्चा अपने पेरेंट्स से नहीं डिस्कस कर पाता, अपने फ्रेंड से भी नहीं डिस्कस पर, कर पाता, ऑनलाइन कर लेता है, कई बार अपने टीचर को बता देता है। जी हाँ, तो लाइव बैच की जरूरत होएगी। सो मैं लेकर आया हूं Aarambh Batch 2024 के लिए। लाइव बैच रहेगा, 22 मई से स्टार्ट हो जाएगा लाइव। टोटल ये लाइव क्लासेस रहेंगी, कोई सेशन नहीं होगा लाइव, प्रॉपर 6 दिन की लाइव क्लासेस होंगी, 6 डेज लाइव क्लासेस होंगी। टॉप बैच इसमें लिखा जाएगा। टॉप बैच का मतलब बार-बार कंपटीशन के द्वारा ऐसे ऐसे बच्चों को एक्सट्रैक्ट किया जाएगा जो अच्छी रैंक लेकर आ रहे हैं टेस्ट में, उनको ए टॉप बैच में पढ़ाया जाएगा, ठीक है। और साथ-साथ ये सबसे बहुत इंपॉर्टेंट चीज है उन सभी बच्चों के लिए, और पेरेंट्स भी ध्यान से सुन लीजिएगा। कई बच्चे जो होते हैं बीच में क-, कभी बीमार पड़ जाते हैं, कभी कुछ ऐसा हो जाता है कि बीच में टॉपिक रह जाते हैं, तो हर महीने ये जो बहुत सबसे बड़ी समस्या है ना बैकलॉग, इसको दूर करने के लिए इस बैच में, इस Aarambh Batch में ये वाला जो फीचर जो है, जो अभी तक किसी ने लॉन्च नहीं किया, और हो सकता है इस देखने के बाद में, इसको देखने के बाद में जरूर हर कोई लॉन्च करेगा, बैकलॉग सीरीज। बैकलॉग सीरीज में क्या होएगा, हर महीने जो भी बच्चे, चाहे उन्होंने पढ़ा है चाहे नहीं पढ़ा है, हर महीने सारी चीज को रिवाइज कराया जाएगा, सारी की सारी चीजें, ताकि कोई बैकलॉग ना बने। साथ ही साथ हर दिन का परफॉर्मेंस चेक किया जाएगा, आपको पेरेंट्स को बताया जाएगा कि आपका बच्चा कैसा काम कर रहा है। और क्या होएगा, डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस होएंगे, डीपीपी होएगी, प्रैक्टिस टेस्ट होएंगे, होमवर्क होएगा, टीचर्स की स्लाइड होएगी, टीचर्स के नोट्स होएंगे। एक एक्स्ट्रा फीचर जो मेरी तरफ से आप सभी के लिए, और वो सिर्फ मैं नहीं, मेरे साथ साथ कई ऐसे बच्चे हैं जो टॉपर है, जो मेडिकल कॉलेज में है। मैंने अभी उनकी छुट्टियां चल रही थी तो मैंने उनसे उनका एक महीना लिया है, और बदले में मैंने उनसे बोला है कि भाई साहब ये जो प्यारे प्यारे बच्चे जो 2024 का एग्जाम देने वाले हैं, इनके लिए कुछ हेल्प कर सकते हो तो करो। तो उन्होंने राजी हो गए हैं। किस चीज के लिए? हैंड रिटन नोट्स के लिए, ठीक है। हैंड रिटन नोट्स मेरे को देंगे, वही हैंड रिटन नोट्स मैं आपको दूंगा, ठीक है। वही नोट्स जिन नोट्स को आप यूज में लेंगे और नीट क्रैक करके दिखाएंगे, ठीक है।
टीचर्स कौन-कौन से होने वाले हैं, ये सारे बेहतरीन टीचर्स यहां पर आपको मिलेंगे, ठीक है। अ, बायोलॉजी मैं और योगेश सर पढ़ाएंगे, ठीक है, बायोलॉजी मैं और योगेश सर पढ़ाएंगे, साथ-साथ आपको केमिस्ट्री जो है कामेश सर और विक्रम सर पढ़ाएंगे, फिजिक्स जो है शुभम पालीवाल सर और विपिन सर पढ़ाएंगे। अब ये सारी की सारी फीचर्स कितने में मिलेंगे दोस्त, सो ये मान के चल लीजिएगा, जैसे कामेश सर ने बोला था कोई एफडी तुड़वाने की जरूरत नहीं है, कोई घर बेचने की जरूरत नहीं है, मात्र 7000 का ये कोर्स रहेगा, और वो भी कब तक, 15 मई तक। कब तक, 15 मई तक, ठीक है। और ये पूरे साल भर का कोर्स है, अगले नीट के एग्जाम तक का कोर्स है। कूपन कोड आरंभ यूज में लेना है, सिर्फ 15 मई तक का ये सेशन रहेगा, मतलब ये रहेगा, है ना। और अभी जाग जाएंगे तो बेहतर होएगा, क्योंकि जब बैच स्टार्ट हो जाता है 10 10 15 15 20 20 20 20 एक एक महीने बाद जब बच्चे आते हैं तो फिर वापस से वही समस्या आन पड़ती है, क्या सर हमें बाद में पता लगा। अगर ज्यादा से ज्यादा ये वीडियो जितने भी बच्चे हैं उनके पास अगर पहुंच जाएगा तो मेरी कृपा रहेगी, मेरी मतलब मे, मेरे ऊपर कृपा रहेगी कि प्रभु ऐसे बच्चे ना आए जो एक एक दो दो तीन तीन महीने बाद जाग रहे हैं, है ना। और जागने के बाद में फिर वो आते हैं तो फिर ऑब्वियस ही बात है ना यार, आप खुद सोचिए एक बैच चल रहा है, 3 महीने बाद एक बच्चा यार सडनली एक टॉपिक चल रहा है और बीच में आकर बोला सर आज मेरा नया एडमिशन है, कैसा लगा? तो बहुत बुरा लगता है यार, तुम इतनी लेट काहे हो जाते हो? इतना लेट नहीं होना है, टाइम से पहले जाग जाइए, है ना। जब जागत होए सवेरा, तो अभी है सवेरा, जाग जाइए, इस नंबर पर कॉल करिए और इस बैच में अभी के अभी एनरोल हो जाइए। और ताबड़तोड़ अपन मचाने वाले हैं इस बैच में, धमाधम मचाने वाले हैं इस प्रचंड बैच में जिसका नाम है Aarambh Batch। डन। तो मेरी पेरेंट्स से, आप सभी से ये गुहार रहेगी कि भैया पेरेंट्स जितने भी हैं अपने बच्चों को, बच्चा तो आप समझते ही हैं, एक बार प्यार से उसको 1 साल की मोहलत और दीजिए, अगर वो कर सकता है तो कर कर दिखाएगा। क्योंकि मैंने पहले भी बोला था कि ऐसे भी पेरेंट्स होंगे जो अपने बच्चों को चांस देंगे, कुछ ऐसे होंगे जो चांस नहीं देंगे। जिन्होंने चांस दिया उनका बच्चा डॉक्टर बन गया, जिन्होंने चांस नहीं दिया उनका बच्चा डॉक्टर नहीं बना। दोनों दोस्त जब बाद में कभी 20-25 साल के होंगे मिलेंगे तो जिसका सिलेक्शन नहीं हुआ था ना, वो अपने पेरेंट्स को जरूर कोसेगा कि आपने हमको एक चांस नहीं दिया था।